नमस्कार किसान बंधु, मैं हूं राजू। जैसा कि देख रहे हैं, आज हम आ पहुंचे हैं हड़म्बा thresher जहां की बनता है। देखिए किसान बंधु, किस प्रकार से हड़म्बा thresher बनता है और उसके बाद किसान को दिया जाता है। जैसा कि देख पा रहे होंगे किसान बंधु, यहाँ टेक्निकल लोग अपना काम कर रहे हैं और हड़म्बा मशीन का सारे फिटिंग कर रहे हैं। जैसा कि देख पा रहे हैं किसान बंधु, हर एक चीज़ यहाँ बारीकी से किया जाता है और बहुत ही विशेष रूप से देखा जाता है कि किसी प्रकार का कोई टेक्निकल फॉल्ट ना रहो। उसके बाद ये बनकर तैयार होता है हड़म्बा कुछ इस प्रकार से। किसान बंधु, जैसा कि देख रहे हैं कि manku चमचमाता हुआ thresher हम लोगों के बीच इस प्रकार से तैयार कैसे होता है। ऐसे ही खबर देखने के लिए RAJU VLOGS को आप लोग सब्सक्राइब कर लें, बेल नोटिफिकेशन को दबाएं।